पूसा डिकंपोजर किसानों के लिए बनाया गया है जिससे किसान अपने खेतों में पूसा डिकंपोजर के घोल का छिरकाव करके पराली को जलाने के बजाए खेत के अंदर ही उसका खाद बना सकते हैं आईए आज हम आपको बताते हैं कि आप पूसा डिकंपोजर को कैसे प्रयोग कर सकते हैं पूसा डिकंपोजर की एक तिट में 4 कैपसुल होते हैं और इन 4 कैपसुल से आप गूर के गुल में बनाएंगे सबसे पहले आपको 500 ग्राम गूर की आवश्यक्ता है उसके बाद 50 ग्राम बेसन लेकिन किसान भाई ध्यान जाए कि यह ना सोचे कि यह तो ऐसे बनाना बेकार सा गुल और पुराना बेसन ले आप 500 ग्राम गुल को 5 लीटर पानी में उबाले और उतना अच्छी तरह उबाले कि उसके उपर जितनी भी गंदगी है उसको आप फेंक देजिए एक जब पूरा 5 लीटर पानी में से गंदगी उतर जाएगी तब एक चोड़ा वर्तिन देजिए और उसमें 5 लीटर गुल का गोल डाल दीजिए ये गोल बहुत गरम होगा तो आपको उसको उतना ठंदा करना है जैसे कि एक गहनी दूद में दही का मठा लगाती है उतना गरम होते ही आपने 50 क्राम के लगबग बेसन लेना है और उस गुड के गोल में बाल देना है और अच्छी तरह मिला दीजिए इसके बाद आप डेकंपोजर का पकेट खोल लें और उसमें से चारो कैपसूल खोल कर गोल के गोल में डाल दीजिए और उसका चूर छेलका या खोल है उसको भी उसमें डाल दीजिए क्योंकि इस खोल भी घुनन शीन है और उसके गोल के घुन जाएगा इसके बाद उसको अच्छी तरह हिला के आप एक पतले से तुपटा या कोई धोती या कोई पतले कपड़े से उसको ढख देजिए 24 खंटे के बाद आपको उसके अंदर एक अच्छा सा जाला दिखाई देगा जो सफेव रंका होगा जाला दिखते ही समझ जाए कि आपका जो घोल में जिवान है वो सक्रिय हो गया है और आपके जो कल्चर है वो बनना शुरू हो गया है चार दिन के अंदर आपको उसके उपर भाद अच्छे कोई हरा कोई काला पीला अलग अलग रंग के दाने दिखाई देए जैसे कि चाय पती के दाने होते ही और आपकी जो मैक जिसको हम बोलते हैं वो मलाई जो है वो भी मोटी हो जाएगी जब मोटी मलाई बन जाएगी तो पांच लीटर वाला जो गोल है उसमें उस मलाई को आप जो हलका सा मलसल दीजिए और दुबारा से पांच लीटर गोल का गोल हलका गोल करके उसमें डाल दीजिए इसमें ग्लाब 100 गोल लीजिए और पांच लीटर पाली लीजिए उसमें उबाल के हलका गरब जो है उसमें डाले अब इस समय किसान भाईयों को पेशन का प्रियोग नहीं करना है केवल गुल का गुल टालना है ऐसे आप 5 से 10, 10 से 15, 15 से 20 और 20 से 25 बना लेंगे और 25 लीटर बनते ही इसके बाद आप इसमें जिनारों की संख्या नहीं बढ़ेगी और आप 25 लीटर का प्रियोग कर सकते हैं तो एक कैपसूल चार कैपसूल की जो पाउच है इससे आप 25 लीटर बना सकते ही और कि क्या विभी है कि आपने जो कल्चर कर मात्र है वो 10 लीटर रखनी है और पानी जो है 300 लीटर उसमें 10 लीटर का घोल बना की चाहे तो दवाई छि अच्छी तरह उसका छिरकाव कर दें छिरकाव करने के बाद आपको फसल अफ्षेश को खेप में पलतना बहुत जरूरी है चाहे आप मल्चर चला लीजिए चाहे आप रोटावेटर चला लीजिए और अगर आपकी खेप में जो की पानी की मात्रा माइस्चर जिसे कहते है अगर प्रयाप्त है तो आप इरिगेशन मत देजिए में तो हलका पानी भी चला सकते हैं और फिर किसाम जिस भी फसल की गेहीं की और कोई भी फसल की बुआई करना चाहता है अपने साधारन तरीके से कर सकता है